Audio Jungle.
नमस्कार। इस वक्त की सबसे बड़ी खबर बिहार के समस्तीपुर जिला से आ रही है, जहां उजियारपुर प्रखंड क्षेत्र के अंगारघाट थाना अंतर्गत चैता दक्षिणी पंचायत में शनिवार 10 अगस्त को ठनका की चपेट में आकर खेतों में काम कर रहे मजदूर की मौत हो गई। मृतक की पहचान चैता दक्षिणी पंचायत के वार्ड संख्या 9 निवासी स्वर्गीय जनक दास के 50 वर्षीय पुत्र राजेंद्र दास के रूप में की गई है। उधर घटना की सूचना मिलते ही अंगार घाट पुलिस मृतक के घर पहुंचकर मृतक के शव को अपने कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए सदर अस्पताल समस्तीपुर भेज मामले की छानबीन में जुट गए हैं। घटना के संबंध में प्राप्त जानकारी के अनुसार मृतक राजेंद्र दास अपने घर के नजदीक ही चौड़ में धान के खेत में काम कर रहे थे। उसी दौरान अचानक बारिश शुरू हो गई। जब तक मृतक खेत से निकलकर घर आते, खेत में ही ठनका की चपेट में आकर झुलस गए और घटनास्थल पर ही उनकी मौत हो गई। आसपास काम कर रहे अन्य मजदूरों की नजर मृतक पर पड़ी तो उन लोगों ने शोर मचाना शुरू कर दिया। शोर सुनकर मृतक के परिजन सहित अन्य लोगों की भीड़ जमा हो गई। स्थानीय लोगों ने इस घटना की सूचना अंगारघाट थाना को दिया। सूचना मिलने के बाद मौके पर पहुंची अंगारघाट थाने की पुलिस ने मृतक के शव को अपने कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए सदर अस्पताल समस्तीपुर भेज दिया। चैता दक्षिणी पंचायत की मुखिया मीना देवी ने इस हृदय विदारक घटना पर गहरा दुख व्यक्त करते हुए पीड़ित परिवार को अविलंब सरकारी मुआवजा देने की मांग की है। उधर घटना की जानकारी मिलते ही भाकपा माले नेता महावीर पोद्दार ने घटना व घटना स्थल का जायजा लिया तथा पीड़ित परिवार को ढांढस बंधाते हुए स्थानीय जिला प्रशासन से मृतक के परिजनों को पाँच लाख रुपए मुआवजा देने की मांग की है। मौके पर माले नेता दिलीप कुमार राय, उल्लास राय, रघुवंश राय, दिनेश पासवान, दुर्गेश कुमार आदि मौजूद रहे। अभी तक के लिए बस इतना ही। नमस्कार।
एक मजदूर हैं, गरीब हैं, राजेंद्र दास, जो अपने खेतों में काम कर रहे थे, धान धान कमा रहे थे और तेज बारिश हुई और उस बारिश में जो वज्रपात हुआ उससे वज्रपात से राजेंद्र दास की ऑन स्पॉट मौत हो गई है और यह एक दुखद घटना है और इससे पूरे पंचायत के सभी लोग और उनके परिवार के लोग काफ़ी दुखी और गमगीन हैं। हम सरकार से मांग करते हैं कि इन्हें पाँच लाख रुपया मुआवजा इनके परिजन को मिले।